Hello friends, welcome to our channel Being Doctor. तो देखिए गाइस, यहाँ पे जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ आज वो है SHATCHAKRA. तो SHATCHAKRA में ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हम लोग, और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या SHATCHAKRA में इंपॉर्टेंट है, आपको कौन सा SHATCHAKRA पढ़ना है और SHATCHAKRA की क्या क्या चीज़ें पढ़नी है आपको, वो सब मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि अगर आप यहाँ से SHATCHAKRA का जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो आप यहाँ से समझ समझ लीजिए, कैसे पढ़ना है वो समझ लीजिए, और आप अपने हिसाब से आप SHATCHAKRA को पढ़ सकते हैं गाइस, ठीक है। तो पहले तो SHATCHAKRA में छह चक्र होते हैं, ठीक है। और इससे पहले जो समझने वाली बात है वो सुषुम्ना नाड़ी है, ठीक है। अगर सुषुम्ना नाड़ी आपको, सुषुम्ना कांड आपको समझ आता है तो ये आप SHATCHAKRA को आपको अच्छे से समझ आएगा। तो पहले आप सुषुम्ना कांड पढ़िए, ठीक है, उसके बाद आपको SHATCHAKRA जो है वो समझ आएगा। जैसे ही सुषुम्ना कांड एक्टिवेट होता है तो ही आप SHATCHAKRA को जो है अलग-अलग SHATCHAKRA को एक्टिवेट कर सकते हैं। और हर SHATCHAKRA को एक्टिवेट करने के बाद उसके जो पर्सन्स पे अलग-अलग बेनिफिट्स होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो SHATCHAKRA है, हम लोग डिसेंडिंग ऑर्डर में चालू होते हैं, नीचे से ऊपर, ठीक है। तो पहला जो SHATCHAKRA है वो मूलधर चक्र है। उसके बाद वाला जो चक्र है वो स्वाधिष्ठान चक्र है। मूलधर चक्र जो है वो हमारे एनस रीजन में, गुदा रीजन में होता है। स्वाधिष्ठान चक्र हमारा लिंग, लिंग मूल में होता है। और मणिपुर चक्र, मणिपुर चक्र जो नाभि के पास होता है, ठीक है। अनाहत चक्र, अनाहत चक्र हमारे जो है वो पेट, पेट के रीजन में होता है, ठीक है। और, अ, विशुद्ध चक्र, विशुद्ध चक्र हमारे कंठ के जो रीजन है उसमें होता है। अंज चक्र, अज्ञान च-, आज्ञा चक्र, सॉरी, आज्ञा चक्र जो है वो हमारे भ्रू मध्य, मतलब जो हमारे आईब्रोज है उसके बीच में होता है। तो इन चक्र को एक्टिवेट करने के बाद अलग-अलग जो है हमें बेनिफिट्स होते हैं, ठीक है। तो इन चक्र में से सबसे इंपॉर्टेंट दो, दो चक्र हैं वो आपको जो पढ़ने हैं वो है मूलधर चक्र और विशुद्ध चक्र। तो गाइस आपको मैं एक एग्जांपल से मूलधर चक्र कैसे पढ़ना है वो बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए गाइस, आप जो, अ, मूलधर चक्र पढ़ रहे हो, अगर मूलधर चक्र में सबके, सबसे पहले आपको जो है वो रीजन बताना है। रीजन जैसे मैंने, मैंने बताया, अ, एनएस है। यहाँ पे जो कुंडलिनी शक्ति होती है वो इनएक्टिव होती है, ठीक है। ये दिखता कैसे है, जैसे पद्म लोटस की तरह दिखता है और, अ, गोल्ड की तरह शाइन करता है, ठीक है। तो ये आपको जैसे पिकुलरिटीज एक एक चक्र की बतानी है। और इस चक्र को एक्टिवेट करने के लिए हमें जो भूमि प्रिंसिपल है उस पर कंट्रोल होना चाहिए, ठीक है। और चक्र के अलग-अलग जो, अ, फीचर्स हैं वो आपको पढ़ने हैं, जैसे साइड हो गया, दल हो गया, कलर हो गया, ठीक है। और, अ, नमतत्व आपको पढ़ना है, यंत्रम, यंत्र और ज्ञानेंद्रिय, ये आपको पढ़ना है। और मैं आपको बताता हूँ आप उसके बाद तत्व, सॉरी तत्व बीज छोड़ दीजिए, आप गुण पढ़िए, देवत्व पढ़िए, शक्ति पढ़िए और कर्मेंद्रिय पढ़िए। तो ये जो 10-12 जो आपके फीचर्स है हर चक्र में वो आपको पढ़ना बहुत जरूरी है। और ध्यान फलम, ध्यान फलम मतलब क्या, अगर आपका SHATCHAKRA जो आप SHATCHAKRA एक्ट पे ध्यान लगा रहे हो, अगर वो आपका एक्टिवेट होता है तो इससे आपको क्या-क्या बेनिफिट्स होंगे। तो सबसे ऐसे, सबसे पहले एक पर्सन को अगर उसका मूलधर चक्र एक्टिवेट होता है तो शरीर क्रांति होगी, उसकी आरोग्यम, मंत्र सिद्धि और वो उसकी जठर अग्नि अच्छी हो जाएगी, ठीक है। और अगर मैं बोलूँ तो सर्व विद्या विनोदी, मतलब उसको हर क्षेत्र में जो है वो इंटेलेक्चुअल उसका बढ़ जाएगा। तो ये जो है ये सारी पिकुलरिटीज आपको हर चक्र में बतानी। और अगर मॉडर्न से कंपेयर करूं मैं तो आप देखिएगा यहाँ पे पेल्विक प्लेक्सस के बराबर इसको माना गया है। तो आप जो है हर चक्र को ऐसी फीचर्स के साथ अलग-अलग फीचर्स को इंक्लूड करके आपको SHATCHAKRA का जो आंसर है वो लिखना है। सबसे पहले आप सुषुम्ना नाड़ी या फिर सुषुम्ना कांड समझाइए और हर चक्र को कैसे एक्टिवेट करना है हमें वो समझाइए। और साइट लिखना पेपर में जो SHATCHAKRA की पर्टिकुलर साइट है उसको लिखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गाइस इस टॉपिक को मिस ना कीजिएगा और अच्छे से पढ़ के जाएगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें मूलधर और अनाहत चक्र है, ठीक है। तो ये दो जो चक्र है वो आप अच्छे से पढ़िए। Thank you guys. अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है मैं आपको हमारे चैनल पे बताते रहूँगा। Please subscribe to our channel being doctor. Thank you.